हेलो फ्रेंड्स, swasthya rakshak channel में आप लोगों का स्वागत है। डॉक्टर धीरज सोनी, और मैं आज आप लोगों को बताऊंगा शुगर होने का कारण क्या होता है, मतलब किस कारण से आजकल शुगर के पेशेंट बढ़ते जा रहे हैं। तो इसके लिए कुछ चीज़ों की जानकारी हो तो हो सकता है कि हम उससे बचाव का प्रयास करेंगे तो शुगर होने के चांस कुछ कम हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले चीज़ तो आजकल की जो लाइफ स्टाइल है वो बहुत ज़्यादा आरामदायक है। ऐसी लाइफ स्टाइल है कि लोग किसी भी तरीके से फिजिकली वर्क होता ही नहीं है, जिनका बिजी शेड्यूल होता है। जैसे कि जो अपना आजकल का रूटीन है कि आने जाने के लिए बहुत लग्जरी गाड़ियाँ उपलब्ध हैं, ऑफिस में देखिए आप तो एसी है, कूलर है, घर में भी यही सिस्टम बना हुआ है। और लाइफ स्टाइल इतना बिजी है कि लोगों को समय ही नहीं मिलता है अपनी कुछ समय दें, मतलब फिजिकल एक्सरसाइज करने के लिए। तो कुछ तो यही मेन कारण है शुगर होने का। जैसे कि इसमें आप देखिए, जो लोग ज़्यादातर बहुत आरामदायक गद्दों पर बैठते हैं, सोते हैं या बहुत लग्जरी लाइफ जीते हैं और फिजिकली किसी भी प्रकार की एक्सरसाइज को नहीं करते हैं, तो ऐसे लोगों में शुगर होने का बहुत ज़्यादा चांस होता है या बहुत ज़्यादा आशंका होती है। और कहना चाहिए इसके साथ में ये तो हो गया अपना लाइफ स्टाइल देखना चाहिए। दूसरा इसमें बहुत बड़ी बात ये होती है कि जो लोग मीठी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, अब ये मत कहिएगा आप लोग क्या शक्कर खाने से शुगर होती है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मीठी चीज़ों से मतलब होता है आप हैवी डाइट ले रहे हैं, बहुत अधिक मात्रा में मीठा खाते हैं और देखिए आप घी, तेल ऐसी चीज़ें, मतलब जो हैवी है उसमें बहुत ज़्यादा rich source of protein, vitamin, minerals बहुत ज़्यादा मात्रा में लेते हैं और उनका यूज कुछ नहीं करते हैं दिन भर। दिन भर आप लोग बैठे रहते हैं या फिजिकल एक्सरसाइज बिल्कुल भी नहीं करते हैं, तो ऐसे लोगों को भी शुगर होने का बहुत अधिक संभावना होती है। शुगर होता क्या है, शुगर कैसे होता है, इसके बारे में भी थोड़ी सी आप लोगों को जानकारी देना चाहूँगा। शुगर एक क्या होता है कि जो हमारा आमाशय होता है उसके बीच में एक ग्लैंड्स होती है जिसको पैंक्रियाज बोलते हैं। इस पैंक्रियाज से एक हार्मोन निकलता है जो कि हमारे शरीर में अधिक शुगर को कन्वर्ट करके ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके लीवर में स्टोर कर देता है। जब व्यक्ति बिल्कुल आरामदायक जीवन जीता है और समझिए ऐसी लाइफ स्टाइल, लग्जरी लाइफ जीता है, तो क्या करता है, फिजिकल उसकी एक्टिविटीज़ बिल्कुल नहीं होती। ऐसे में वो ग्लैंड सुस्त पड़ जाती है और वहाँ से वो हार्मोन सीक्रेट होना कम हो जाता है, इंसुलिन का सिक्रेशन कम हो जाता है। जब इंसुलिन ब्लड में कम आएगा तो क्या होगा कि जो एक्सेसिव शुगर हम ले रहे हैं, एक्सेसिव मीठी चीज़ें, कोई भी ऐसी चीज़ें जिसमें शुगर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, तो वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं होता है। जब वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं होगा तो फिर वो ब्लड में, ब्लड के थ्रू पूरे शरीर में इधर उधर सर्कुलेट होता रहेगा और वो अधिक शुगर जो ब्लड में सर्कुलेट रहता है वो हमारे सारे ऑर्गन को नुकसान करता है। ऑर्गन मतलब शरीर के अंदर जितने भी अंग अवयव बने हुए हैं उन सबको वो नुकसान करता है। इसलिए शुगर के पेशेंट का वजन या तो एकदम से बढ़ जाता है, वैसे ज़्यादा रहता है, ये बहुत अधिक शुगर कम होने से बहुत दुबले हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप लोग इस चीज़ को जानने के बाद मैं कहूँगा थोड़ा सा प्रयास करें, 10 15 20 मिनट आधा घंटे का समय अपनी बॉडी को दें, योग, प्राणायाम, एक्सरसाइज जो भी आपको ठीक लगता है, और इनमें से आप कुछ भी करने में समर्थ नहीं है तो कम से कम आधा से पौन घंटे तक रोज़ मॉर्निंग वॉक पर निकलें। खाना बड़े लोगों को खाना जिनकी फिजिकल एक्टिविटीज़ बहुत कम होती है उनको थोड़ी कम मात्रा में कहना चाहिए, हैवी डाइट लेना चाहिए, बहुत शुगर वगैरह खाने में कंट्रोल करना चाहिए। और सुबह शाम दोपहर जब भी आपको टाइम मिलता है वॉकिंग से वॉकिंग करते रहें, फिजिकल एक्टिविटीज़ करते रहें, या दिन में 10 15 20 मिनट ऐसा काम ज़रूर करें जिससे आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में स्वेटिंग हो। तो फ्रेंड्स, ये कुछ चीज़ों को यदि आप छोड़ते हैं तो आप इतनी बड़ी और गंभीर बीमारी से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो, उपयोगी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगले चैनल में मैं आप लोगों अगले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि इसके लक्षण क्या होते हैं और इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। Thank you.